हलो फ्रेंट्स में नाम नदीम है धर है और इस वीडियों में हम पढ़ेंगे मैटरिनिटी बेनिफिट एक्ट 1961 के बारे में एक्ट का जो सेक्शन वन है वो आपका शोट डिटेल शोट में बताता है इसके बारे में किस चीज़ के लिए है या किस से रिलेटिड है यही कहता है कि यह जो एक्ट है मैटरिनिटी एक्ट 1961 जो एपलाई होगा यह उन वोमेन पर इमप्लोईड वोमेन पर मतलब वरकिंग वोमेन पर एपलाई होगा जो की अलग अलग establishment में आपका इन्वॉल है establishment में यहां का मतलब है इस section में जो establishment word उस किया गए establishment का मतलब है आपका factory हुआ, mines हुआ मतलब कि जहां पर भी वो काम कर रहे है sector में जिस भी field में वो काम कर रही है उसको आपका establishment कहा गया जाए वो factory हो, mine हो, plantation हो, यह इíamos बताए गया है यह working woman के लिए है कि जहां पर वह जहां पर ही उप काम करते हैं तो वहां पर ढ़्रेश यह लंगी उसर Int sollte watts देशिटरी के अपर इस वामन को मतलब कि अगर प्रेगनेंट मलने चाहिए और receiver के बाद उसको क्या benefit मिलेंगे तो यह act इसी से related जो है deal करता है act है यह सभी जितने भी हर establishment पर establishment already में आपको बता चुका हूँ क्या चीज़ है तो हर establishment पर आपका factory हो माइन हो यह plantation सब पर यह आपका जो है apply होता है किस establishment पर apply होगा या नहीं होगा यह किस के ओपर depend करता है यह depend करेगा आपका state government के ओपर अगर state government चाहे तो यह किसी भी industry पर किसी भी commercial उस पर या फिर किसी agriculture उस पर तो मतलब किसी से भी related यह किसी पर भी यह act apply कर सकती है तो यह state to state vary करेगा हर state का अलग अलग होगा तो हर state जो state मतलब कि अगर चाहेगी कि यह इस industry में या इस आपका agriculture उसमें यह चीज़ आपका apply होना चाहिए यह वाला act तो उसको क्या करना पड़ेगा state government को state government को central government से पहले approval लेना पड़ेगा इसको apply करने के लिए इस act को apply करने के लिए उस industry पर या उस type के factory बर इसके बाद state government क्या करेगी उसके बाद state government इस act को apply करने से पहले enforce करने से पहले कम से कम से कम दो महिने पहले इसको official gadget में इसका notice देगी notification देगी उसके बाद यह enforce किया जाएगा करते हैं कि यह act कहां पर apply होगा तो यह maternity benefit act 1961 आपका हॉल इंडिया पे पूरी इंडिया में आपका applicable होगा सिर्फ आपका छोड़ कर किसको state को जम्मू एंड कश्मीर state को छोड़ कर यह पूरी इंडिया में आपका apply होगा साथ साथ मैंने आपको section 2 भी बताया है section 2 में आपका application of act के बारे में बताते हैं कि यह act कहां कहां पर apply होता है तो इसके लिए already मैं आपको बता चगहूँ पहली तो साथ साथ इसमें section 2 में ही यह और बताता है कि बतल भी यह तो मैंने बताया आपके जो भी establishment में factory में में जहा होगा जैसे मैं आपको लेडी बताया तो यह जो depend करेगा पहले ही किसके उपर depend करेगा यह depend करेगा state government के उपर के state government तो यह अलग-अलग state में government के उपर होगा कि यह shop पर apply होगा या नहीं apply होगा पर अगर यह shop पर apply होगा तो यह apply होता है उसमें होगा कि जिस shop में 10 या 10 से ज जाद 10 से जादा person employed हैं तो उस shop में उस दुकान पर भी ये act जो है apply होगा और ये apply होना किसके उपर मैं पहली बता चुक हूँ आपको state government के उपर depend करता है कि state government चाहेगी तो shopper होगा अगर shopper होगा तो ये condition है उसके लिए के बारे महीन प्रेसिडिंग 12 मंत में जो है कम से कम at least 10 या 10 से जादा person उस shop में employed हो तो ये maternity act जो है apply होगा एक्ट के section 3 की बात करें तो section 3 में जो कुछ definition दी है उनके बारे में बताएगे क्या क्या चीज होती है तो उसके बारे में कुछ definition के बारे में हम पढ़ लेते हैं appropriate government सबसे पहले definition इसमें दे रहे हैं तो appropriate government जो दिया गया ह इसमें इसमें बारे में जो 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 है चाइल्ड आपका माना जाएगा और delivery की definition दी है birth of the child मतलब की बच्चे का जनब होना जो इसको delivery का गया है employer किसा गया गया है employer का मतलब है आपका establishment से लेटिड मतलब कोई इंडस्टी फैक्ट्री या माइं उससे रिलेटिड जहां पर मतलब की जो woman है या जो employee है जो काम कर रहे हैं तो establishment से लेटिड है अब वो अगर वो दो चीज हो सकती है वो जो establishment है वो government के control में हो सकती है या फिर अलग से आपका जो है private के सकती हो या फिर local authority के control में हो सकती है जो माना है इसमें वो है establishment से related है तो जहां पर जो अगर वो किसी भी government के अंडर में आ रही है कोई भी person या फिर government authority के दोवारा कोई भी government के दोवारा कोई भी authority उस establishment की appointment की गई है इसके लिए supervision and control of the employee मतलब की जो काम कर रहे हैं लोग बाग जो employee है उनके supervision और control के लिए government के दुआरा जो authority appointment की गई है उसको employer माना जाएगा कोई authority appointment नहीं की गई है तो जो head of the department है वो आपका employer माना जाएगा roughly छोटे से simple से example से आपको समझा लेता हूँ यह rough form में हम समझ लेते हैं suppose कर यह कोई एक industry है कोई factory है या फिर कोई भी company है जो की वो government company है तो government अगर किसी भी person को appointment करती है अब तो किसी person को appointment करती है किस चीज के लिए supervise करने के लिए control करने के लिए जो employee उस company में काम कर रहे है उस factory में काम कर रहे है तो वो जो authority होगी जो भी appointment की गई है government के दुवार आप वो employer मानी जाएगी अगर कोई authority अपोइंट नहीं की गई है तो जो head of department होगा वो आपका क्या माना जाएगा employer माना जाएगा चलते हैं दूसरे उसमें दूसरे उसमें है local authority के अगर बात करें कोई भी अगर local authority के दुवारा कोई भी person अपोइंट किया जाता है किस वज़े से कोई भी authority या कोई भी person अपोइंट किया जाता है supervision और control के लिए employee के control के लिए तो उसको employer माना जाएगा कोई person अपोइंट नहीं किया गया है तो चीफ executive officer होगा वो आपका employer माना जाएगा कह सकते हो suppose करो आपके example के तोर पर लेते हैं जैसे अमबानी है उनकी company है तो अब उसमें जितने भी worker काम कर रहे हैं अमबानी की company में तो उस company उन employer को सबको जितने भी employee है जितने भी काम करें तो उन employee को supervise करने के लिए उनको control करने के लिए कोई ना कोई authority आपकी अपउंट की जाएगी अमबानी के दौरा तो उस वो authority भी आपका employer के अंदर आती है कह सकते हो कि कोई भी person या कोई भी authority जिसका control है मतलब जो employee है जिनके दौरा काम किया जा रहा है उनके सारे कारे काम को control किया जा रहा है supervise किया जा रहा है जिस भी person के दौरा चाहे वो आपका manager हो managing director हो या फिर कोई appoint के person हो कोई अलग से ठीक है तो वो सारे ये कोई managing agent हो तो सारे ही आपका employer के श्रेड़ी में आएंगे उनको employer ही माना जाएगा यह चीज आपके clear हो जाती है कि यह आपका government field में भी आपका और private field में public field में उसमें भी दोनों ही तरह एक से आपका दोनों ही चीज़े involved हैं दोनों के लिए ही applicable होगा establishment का मतलब है कोई भी factory कोई भी mine कोई भी plantation या कोई भी ऐसी चीज़ जहां पर जो employee है वो आपका लगे हुए हैं काम कर रहे हैं जिस भी उसके अंदर industry के अंदर उसको establishment कहा जाएगा वेजीज को define किया तो वेजीज में यह कह रहे हैं कि जो भी जितना भी reumeration है जो paid किया जाता है या फिर आपका cash के form में woman को दिया जाता है तो वह आपका wages कहा जाएगा चाहे वह आपका contract of employee employment है वो express हो या implied हो दोनों में को किसकी भी तरह है जो contract of employment हो तो उस case में जो भी reumeration आपका या cash जो pay किया जाएगा woman को उसको wages की शिर्णी में आएगा cash allowance इसमें क्या होगा cash allowance होगा जिसमें कि आपका DA मतलब की dearness allowance plus and आपका house rent allowance यह आपका include होगा और या फिर कोई भी incentive bonus दिया जाता है वह आपका आएगा इसी तरह का concession दिया जा रहा है आपका food जो food grain की supply की जा रही है उसमें तो यह सारा आपका wages के थोर में आएगा क्या चीज़ include नहीं की जाएगी wages में wages में क्या include नहीं किया जाएगा incentive bonus से अलावा अगर किसी तरह का bonus दिया जा रहा है तो वह wages के अंदर नहीं आएगा किसी भी overtime earning किसी तरह की मतलब है अगर हम जादा देर तकाम करें आपको मिल रहा है तो वह include नहीं होगा या कोई deduction किया गया है या फिर किसी तरह का जो fine किया गया मतलब कि जो payment की गई है fine जो उस पर आया है person पर जो भी employee है उस पर कुछी तरह का fine लगाया गया है तो वह भी आपका wages के नदर नहीं आएगा इंप्लोईर के दुवारा जो fine के दिया गया मतलब तो वह fine भी आपका नहीं include के जाएगा इसमें और भी किसी भी तरह का contribution जो paid के दुवारा इंप्लोईर के दुवारा employee को चाहे वह आपका pension fund के तोर में हो provident fund के तोर में हो तो वह सारी चीज़े भी आपका wages में नहीं include की Gratuity payment है वह भी आपका इसके अंदर include नहीं होंगी woman को defined किया है कि woman क्या है woman में आपका जो define किया woman वह और इसमें woman कहीं गई है जो की employed है आप चाहे वह directly हो या किसी agency के थ्रू आपका employed होई हो काम कर रही है तो वह woman जो है आपका section में इस act में include की गई है उसे अब बात करते है probation against employment of pregnant woman यह आपका section 4 में दिया गया है maternity benefit act 1961 में तो इसमें यह चीज कहा गया है कि जो pregnant woman है उसको कब काम नहीं करने दिया जाएगा तो इसमें इसमें कहा गया है बात कर लेते हैं कि condition जो हैं दो तरगे हो सकते हैं एक तो जो employer है वो pregnant woman से जबरदस्ती forcefully काम करा सकता है दूस दूसरा आपका जो woman है pregnant woman है वो खुद काम करना चाहती तो दोनों ही condition में आपका probate किया गया है दोनों ही condition को के दोनों ही condition में अगर जो employer वो चाहे या फिर आपका woman जो pregnant woman वो खुद काम करना चाहती तो दोनों ही condition में उसको काम नहीं करने दिया जाएगा उसके बार में बा करने तो उस हमें झाल करने फैने क्या ही ह्सक्वार्फ कि इस पर सबाद को उसको सब्सक्राव गत्रति ईजाज़ता अग। उस सब्सक्रावचोर उसको ड्रीट करने की इसाज़त नहीं जाएगी एक ठरह से जो टॉटल भैनेफिट मिलेगा, यहलिय। है उसको 12 दिलिवरी के बाद एक्ट्यल डिलिवरी के छए हफते बाद तक इस एक्ट में साथ साथ यह भी कहा गया है कि जू जो एकस्पेक्टिड डेट है उस से 6 फते पहले उसे कारिया नहीं करने डिया जायागा और उन 6 हफतों से 1 महीने पहले उसको कोई भी ऐसा कारिया नहीं दे पर यहां पर मना कर रहे हैं कि काम ही नहीं करने दिया जाएगा पर जो एक्सपेक्टी डेट है उससे च्छे तछे काम मेहरें नुट किरे मिदानी अच्य एक्सपेक्टी डेड़ इट ze उसको काम करने की जाज़त तो मिलेगी पर जो काम जो मिलेगा उसको वो बहुत लाइट मदर नॉर्मल काम कर सकती है वो कुछी ऐसा कोई कटन काम नहीं कर सकती जिससे कि उसकी हेल्थ पे या प्रेगनेंसी पे या फिर miscarriage होने का खत्रा हो इस तरह से कोई effect पढ़े तो इस तरह का काम नहीं मिलेगा उसको Hello friends में नाम नदीम है धर है और उस फीरियों में हम पढ़ेंगे